दोस्तों मैं जयाद्द फिर से आपका स्वागत करता हूं अपने यूटूब चैनल एज्यकेडिमिक्स तो अब भी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें जादा से जादा से शेर करें तो आज हम पढ़ने वाले हैं एक important theorem जिसको हम MN theorem के नाम से जानते हैं तो basically ये trigonometry की theorem से हैं तो MN theorem का statement हम देखते हैं और कैसे उसका proof रहता है वो हम देखते हैं तो क्या रहता है इसका statement इने triangle ये कोई त्रिबूज अपने को दिया हुआ है ABC ठीक है इने triangle ABC G is dividing dividing base BC BC हम इसका साथ साथ जैसमें diagram बना देता हूँ इस type से अपने पास ये जो है ABC triangle है ठीक है और ये G point है point G is dividing base BC in ratio M ratio N ठीक है ये M और ये N M ratio N में G point इसको क्या कर रहा है divide कर रहा है and angle A A जो angle था उसको angle A in alpha and beta ठीक है इसको alpha और beta में divide कर रहा है then and एक और यहाँ पर रहेगा and angle A G C A G C जो अपने पास angle है ये हो जाएगा यहाँ पर theta ठीक है यह रहता है यहाँ पर theta then तब इसका जो statement है वो क्या रहता है first M दो statement है इसके M plus N quote theta equals to M quote alpha minus N quote beta first जो statement वो अपने पास ही रहता है M quote alpha minus N quote beta second इसका एक और statement रहता है और यह रहता है अपने पास M plus N quote theta equals to और यह रहता है अपने पास तो यहाँ पर मेरे पास जो angle B है यह क्या हो जाएगा जैसे यह यह बोलते थे हम triangle होता है property यह दोनों जो angles है internal जो angles है यह दोनों opposite side वाले इनका sum equals to होता है इस side के ठीक है trigonometric की property रहती है होता है कि actually इन दोनों का sum minus यह होता है 180 total 180 sum रहता है 180 में से इन दोनों का sum minus करूँगा तो यह निकल जाएगा और यह भी total 180 रहता है तो इसका sum 180 में से minus करूँगा तो यह आ जाएगा मेरे पास basically रहता क्या यह x है यह y है यह होता है x plus y degree अपने पास ठीक है तो यहाँ पर यह angle है यह क्यों हो जाएगा यह इन दोनों का sum होना चाहिए यानि theta minus alpha theta minus alpha यह angle अपने पास हो जाएगा अब जैसे triangle in triangle a, b, g a, b, g इसमें अगर मैं sign formula लगाना चाहूँ sign formula अगर मैं use करता हूँ तो क्या हो जाएगा sign formula क्या रहता है जैसे यह side है इसके सामने वाला angle हम लेते हैं upon में दूसरी side उसके सामने वाला noon cone रहते हैं वाँ पर इस side के सामने जैसे मैं बात करता हूँ b, g b, g upon यह जो side है इसके सामने angle alpha sign alpha equals to यह ratio बराबर रहता है अपने पास यह side जैसे ag है ag upon इसके सामने angle है sign theta minus alpha ठीक है तो यहाँ से अगर मैं ratio देखना चाहूँ तो b, g upon a, g यह ratio क्या जाएगा मेरे पास b, g upon a, g तो sin theta sorry alpha upon sin theta minus alpha यह हो क्या इसी तरह उस triangle मैं अगर मैं देखना चाहूँ तो agc in triangle agc using sin formula आपर भी अगर मैं sin formula यूज़ करता हूँ तो क्या हो जाएगा मेरे पास ag और यह angle यह angle क्या आजाएगा आपने पास इसको जैसे तीनों का sum 180 या pi pi में से theta और beta मैं minus कर देता हूँ pi minus theta plus beta ठीक इन दोनों का sum pi में से minus कर देता हूँ 180 में से तो वह आजाएगा मेरे पास तो क्या हो जाएगा ag upon ag upon sin और ag के सामने अंगल है sin pi minus bracket theta plus beta और यह sin pi minus theta वापिस यह theta अपने पास angle बन जाएगा जो भी है equals to और यह दूसरी जैसे मैं लेता हूँ cg जीचे वाली साइड इसके सामने अंगल beta तो यह हो जाएगा sin beta यह ratio क्या रहता है अपने पास equal रहता है sin formula से result अपने पास है ठीक है इसको जैसे मैं करता हूँ ag upon cg यह ratio अगर मैं देखना चाहूँ तो ag upon cg तो यह तो उपर चला जाएगा और उपर क्या जाएगा sin theta plus beta ठीक है pi minus theta वापिस होया जाएगा sin theta plus beta sin theta plus beta upon और sin beta upon sin beta ठीक है यह दो results मेरे पास आगे अब मुझे जो first वाड़ा है वो चीज प्रूफ करनी है first में क्या है m plus n quote theta और m quote alpha minus n quote beta यह जो है result मुझे ले क्या आए तो basically जो अपने पास m और n की बात हो रहे है तो m upon n यह ratio था इसको मैं क्या लिख सकता हूँ bg upon gc या cg ठीक है bg upon cg तो इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ bg upon cg यह तो यहीं रहने दो और bg upon a g यहां लिख लेता हूँ a kg और a kg यहां लेता हूँ कोई फराग थोड़ी पढ़ेगा cancel out होते वही bg upon cg रहेगा क्योंकि इनकी अपने पास क्या है वेल्यू जाए इसलिए मैंने ऐसे लिखा इनको BG upon AG ये रेशियो क्या था अपने पास Sine Alpha upon Sine Theta minus Alpha into AG upon CG ये रेशियो Sine Theta plus Beta upon Sine Beta ठीक है यहां तक हमने यूज कर लिए तो इसको जो है इसको भी रब कर देते है चलिए अब क्या करते है इनको यहां से अपने पास क्या जागा इधर तो M रेशन चल रहा है ठीक है इस साइड क्या हो जाएगा Sine इसको जैसे ओपन कर लेते Sine A plus B Sine A cos B plus cos A sin B इसको ओपन करेंगे तो Sine A cos B minus cos A साइड क्या हो जाएगा अपने पास Sine A उपर तो इंटू इसको जैसे मोपन करता हूं Sine A cos B plus cos A और Sine B ठीक है यह हो जाएगा अपन यहाँ से मेरे पास क्या हो जाएगा एक तो Sine B इटा इसको तो यह रख लेते हैं और यह Theta minus Alpha तो Sine A यानि Sine Theta cos B cos Alpha minus cos A cos Theta और cos A sin A cos B cos A sin B यह हो जाएगा Sine Alpha ठीक है यह अपने पास रेजल्ट आ गया किसकी वल्य आई थी है M upon N की ठीक है चलिए इसको अब क्या करते हैं उपर नीचे हम Sine Theta Sine Alpha और Sine B से क्या करवा देते हैं डिवाइड करवा देते हैं इधर तो M ratio N अपने पास बच गया इधर देखें यहाँ से क्या करवाना है मैंने इससे डिवाइड करवाना अपने को Sine Theta Sine B और Sine Alpha तीनों जो एंगल से उनसे हमें डिवाइड करवाने हैं यहाँ पर यह ट्रम क्या बनेगी Sine Alpha, Sine Theta और Cos Beta ठीक है जब मैं इससे डिवाइड करवाँगा तो Sine Alpha कैंसिल Sine Theta भी कैंसिल क्या बचेगा Sine B तो Cos Beta पून Sine B यहाँ से क्या बच जाएगा मेरे पास Cos upon Code, Code Beta यह बचेगा सेकिन ट्रम देखिए Sine Alpha, Cos Theta, Sine Beta Sine Alpha कैंसिल, Sine Beta भी कैंसिल, क्या बचा Sine Theta Cos Theta पून Sine Theta, यहाँ पर क्या बचेगा मेरे पास, Code Theta निचे भी डिवाइड करना है तो निचे क्या हो जाएगा Sine Beta कैंसिल, Sine Theta कैंसिल, तो क्या बचा, Sine Alpha बचा, Cos upon Sine, Code Alpha और माइनस, यहाँ पर क्या बच जाएगा Sine Beta कैंसिल, Cos Theta कैंसिल, सोरी, Cos Theta तो कैंसिल नहीं होगा Sine Alpha कैंसिल हो जाएगा, तो Sine Theta बच गया, Cos upon Sine, Code Theta यह अपने पास बचेगा, ठीक है अब क्या करते है, Cross Multiplation करवा देते हैं, तो क्या हो जाएगा, अपने पास M, Code Alpha, इसको जैसे मल्टिप्लाई करवाँगा, M, Code Alpha, Minus M, Code Theta ठीक है, Equals to, और इधर क्या जाएगा, N, Code Beta, Plus, N, Code Theta ठीक है, Code Theta दोनों में, तो क्या करता हूँ, मैं, इसको इधर ले जाता हूँ, तो यह हो जाएगा, M, Plus, N और Code Theta, Common आजाएगा, दोनों में से, Equals to, इसको यहाँ ले आता हूँ, इस वाले ट्रम को तो, M, Code, Alpha, Minus, और यह, N, Code, Beta, ठीक है, यह जो हमारा First, जो M, N, थोरम का स्टेटमेंट है, वो अपने पास काम आएगा, ठीक है, और बार-बार काम आएगा इसमें, तो याद कैसे रखना आपको, ठीक है, यह क्या होगा, M, प्लस, N, Code, Theta, और M, Code, Alpha, Minus, N, Code, Beta, तो आपको इसको कैसे याद रखना है, एक तो यह चीज़ द्यान रखने कि कौन से ट्राइंगल में थीटा है, इस वाले ट्राइंगल में थीटा है, क्या करना है, M, Code, Alpha, और जो जिस ट्राइंगल में थीटा दिया हो, उसको Minus करना है तो एक तो इधर तो M, Plus, N, Code, Theta, यह तो fix है, M, Plus, N, Code, Theta, जा तक कोई दिकर, इधर यह कैसे द्यान रखना, M, Code, Alpha, Minus, N, Code, Beta, M, Code, Alpha, Minus, N, Code, Beta, Minus किसके साथ लेना, जिसमें थीटा अपने को दिया होगा है, ठीक है, अब जैसे इसका Second Proof है, वो करते है, तो वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है, इसको Like करें, जादा से जादा जो है, Share भी करना है दोस्तों की बीच, Second जो Result है, उसमें Angles हमें, B और C दिये वे, ना कि Theta, और Alpha, जैसे Alpha और Beta की टरम्स में नहीं है, यह होगा, इसको जैसे Minus को, N, प्लस N, Quote Theta, इकल्स टू N, Quote B, यहाँ आप एंगल बीटा नहीं है, यह Complete B दिया हुआ है, माइनेस M कोड़ C ठीक है यह देखे अब इसको कैसे करेंगे वाप पिसे जैसे साइन फॉर्मूला वही तरीका जो है यहाँ पर अपलाई करेंगा इस ट्राइंगल में इन ट्राइंगल A B G इसमें अगर मैं साइन फॉर्मूला यूजिग करता हूँ ठीक है B G B G B G के सामने अगल अब यहाँ पर अलफा नहीं लेंगे हम यह एंगल लेंगे B A G साइन B A G ठीक है इसको थीटा और B की टरम्स में लेकर हैं क्योंकि आपने पास कहीं भी इसमें अलफा नहीं है तो थीटा और B की टरम्स में लेकर हैंगे इकुल्स टू और जैसे ये साइड है A G A G के सामने अपने पास एंगल ये तो ये क्या हो गया B एंगल साइन B ठीक है इसको B A G ये जो एंगल था एलफा इसको मैं थिटा माइनस B लिख सकता हूँ इन दोनों का सम ये होता है यानि बी प्लस एलपा जो भी है उसका समय होगा एलफा की वैल्ली मुझे ची है माइनस सुरी बीटा नहीं भी ठीक तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं बीजी अपॉन साइन और यह हो जागा मेरे पास थीटा माइनस भी और यहां से मेरे पास रेशियो क्या जाएगा बीजी एपोन एच्जी यह रेशियो क्या जाएगा अपने पास यह उपर चला जाएगा शाइन थीटा माइनस भी इप sentiments है कि इसी तरह उस इस ट्राइंगल है अगर मैं देखना चाहूं, इन ट्राइंगल ए-जी-सी, उस ट्राइंगल के एगा मैं बात करूँ, आपर क्या हो जाएगा, मेरे पास CG, cg के सामने एंगल कौन सा है cg इसके सामने एंगल बीटा है ठीक है इसको लेकिन मुझे b c इनकी ट्रम्स में और ठीटा इनकी ट्रम्स में लेकर आणा है तो इस एंगल को मैं जैसी ये अपने पास c एंगल है ये ठीटा है तो c और ठीटा तो हमें यूज करने कोई दिक्कत न इसको कैसे लेका सकते हैं इसको पाई माइनस थीटा प्लस सी ये लिख सकते हैं पाई माइनस थीटा प्लस सी तिनों कसम पाई 180 उसमें से ये दोनों माइनस कर देंगे थीटा प्लस सी वाला जो सम्में वो माइनस कर देंगे ये मेरे पास क्या हो जागा सीजी सीजी के सामने य theta क्या होता है वापी sin theta होता है ठीक है तो यह हो जाएगा अपने पास इक्वल्स टू ए जी कि एजी के सामने इस ट्राइंगल में सी है ठीक है साइन सी यहां से अपने पास रेश्यों आ जाएगा सीजी अपून एजी जो मैं करना चाहूं अगर सीजी अपून एजी तो यह तो वहाँ चला जाएगा साइन और यह थीटा प्लस सी हो जाएगा और अपून क्या था साइन सी यह दो मेरे पास क्या आगए रेश्यों अब सिमिलरली वैसे क्या करना अपने को एन रेश्यों लेना है कि इस रेश्यों की ज़रुत पड़ेगी अब आत्यजा गंणस्ताश है कि यह लिख सकते हुआ ओ एजी में क्या था बिजि अपने पास वापिसे क्या बच Sine Theta minus b upon Sin B ठीक है यह AG upon Cg हमें चाए और हमारे पास क्या है Cg upon AG तो इसको क्या कर देंगे? Reverse कर देंगे उपर नीचे Change कर देंगे तो यह क्या हो जाएगा Sin C upon Sin Theta plus C Change क्योंकि हमने AG upon Cg चाहँ हमें यहां CG upon AG तो इसको opposite कर दिया क्या हो जाएगा? साइन सी इसको वापिस ओपन कर दो साइन ए माइनस बी तो साइन ए कोस बी माइनस कोस ए और साइन लिए अपर यह हो गया अपूं इधर नीचे अपने पास क्या था साइन बी था यह इंटू तो साइन ए कोस बी एंगल सी दिया हुए यहाँ पर प्लस कोस ए साइन बी यह अपने पास हो गया इसको हम क्या करेंगे हमाई जो रजल्ट है वो क्या चीए साइन बी साइन सी और साइन थीटा इन से हम क्या करेंगे इनको डिवाइड कर देंगे उपर नीचे दोन्नों को यह तो एम अपने चल रहा था यहाँ पर देके, first trump sinc, उससे divide कर रहे हूं, cancel sinθ, यह भी cancel, क्या बचेगा, sinb बचेगा, cos upon sin, coat b क्या बचेगा, coat b minus, यहाँ से Sinc cancel, sinb यह भी cancel, क्या बचा cosθ, और वहाँ sinθ, cosθ upon sinθ, क्या बच जाएगा, coatθ, divide कर रहे हूं, इस ट्रम को भी डिवाइट कर रहे हैं निच वाली ट्रम को भी तो sin b cancel और sin theta cancel क्या बचेगा sin c तो यह अपने पास cos c upon sin c code c अपने पास बच गया और plus sin b cancel sin c cancel sin theta बचेगा वहाँ से ठीक है तो cos theta upon sin theta code theta यह आगया ठीक है अब क्या करना है दों cross multiply करवाना है करवा सकते हैं क्या हो जाएगा इसको इससे multiply तो m code c plus m code theta equals to होना चाहिए इसको इससे multiply n code b minus n code theta ठीक है code theta यह किया है इसको भी set दिया हो तो m plus n और यह हो गया code theta equals to यह क्या था n code b इस ट्रम गुदर ले जाओ minus m code c तो यह जो है इसका second result रहता है जो हमारे काम आता है तो यह हमारे पास दो result थे mn theorem इसको हम बोलते है statistics में अभी जो हम friction वाड़ा topic करने है इसलिए यहां करवाया है क्योंकि अभी काफी सारे examples आएंगे जहां पर हम इसका statement जो है direct use मिलेंगे तो आपको जो है यह दोनो statement डारेक्ट ध्यान होने चीए ठीक है कैसे भी m plus n code theta equals 2 अपने पास एक है n code b minus m code c और second मैंने बताया था m code alpha minus n code beta दोनों इधर यह same है m plus n code theta ठीक है तो यह आपको ध्यान होना चीए काफी important जो है यह थोरम है वैसे तो trigonometry से इनके deduction हमने किये है तो यह result आपको ध्यान देने चीए आगे हमारे काम आएंगे धन्यवाद